राम राम भाई सारे आने। स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। Pakistan वालों जीत तो गए हो, लेकिन सच सच बताना धुक धुक तो हुई होगी नहीं। लगा तो होगा कि 10 टीमें खेल रही है, वर्ल्ड कप पर सबसे अनप्रिडिक्टेबल टीम हमारे ही खाते में आई है। एक बार लगा होगा पाकिस्तानियों को कि लोग सही कहते हैं, बाबर आजम घंटे के किंग है। कल हर पाकिस्तानी फैन बाबर आजम से ट्विटर पर यही पूछ रहा था कि हम जीत तो जाएंगे ना बॉबी भाई। कल नीदरलैंड वालों ने टॉस जीतकर पहले गेंदबाजी का फैसला किया। सबसे पहले नीदरलैंड वालों ने फखर जमान को आउट किया। इसमें तो चलो कोई बड़ी बात नहीं है। Pakistan वाले खुद समझते हैं कि फखर जमान तो फ्री का विकेट है। लेकिन इसके बाद इमाम उल हक और बाबर आजम का भी विकेट नीदरलैंड ने ले लिया। Pakistan वालों को इस वक्त आधे से ज्यादा फिक्र रनों की थी और फिर उनकी यह दुआ कबूल की मोहम्मद रिजवान ने, जिन्होंने शकील के साथ मिलकर बहुत बड़ी 120 रन की पार्टनरशिप की। लेकिन नीदरलैंड वालों के पास लीडा थे, जिनको Pakistan वालों की खुशी बर्दाश्त नहीं हो रही थी। उन्होंने कल मैच में चार विकेट लिए और Pakistan को 286 पर ओनल आउट कर दिया। नीदरलैंड वालों ने एक वक्त पर Pakistan की गुद्दी पकड़ ली थी। 286 रन का पीछा करते हुए विक्रम सिंह और बेस दी लीडा ने तीसरे विकेट के लिए 70 रन की पार्टनरशिप कर दी। लिडा की इतनी बढ़िया इनिंग देखकर Pakistan वाले घबरा गए, लेकिन हैरिस रॉफ के एक ओवर में दो विकेट लेने के बाद नीदरलैंड का विनिंग परसेंटेज 40 परसेंट से सीधा 13 परसेंट आ गया। रॉफ के उसे ओवर ने नीदरलैंड की कमर तोड़ दी। नतीजा यह हुआ कि नीदरलैंड 205 पर ओनल आउट हो गई और Pakistan यह मुकाबला 81 रन से जीत गया। मिलते हैं इसकी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।